गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से हाजिर हूँ और आप लोगों के लिए एक वीडियो हम लोगों ने अलग से बनाया है जिसका नाम है प्रभाकरवर्धन का इतिहास। तो देखिएगा, वर्धन वंश के जो राजनीतिक स्थिति है, वर्धन वंश की जानकारी के स्रोत हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। तो आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सके कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं वर्धन वंश के शासक प्रभाकरवर्धन का इतिहास। थानेश्वर के वर्द्धनों का क्रमशः क्रमबद्ध इतिहास प्रभाकरवर्धन के समय से मिलने लगता है। प्रभाकरवर्धन वर्धन वंश की स्वतंत्रता का जन्मदाता था। उसकी स्वतंत्र स्थिति का पता उसके द्वारा धारण की गई परमभट्टारक एवं महाराजाधिराज जैसी सम्मानपरक उपाधियां हैं। प्रभाकरवर्धन एक शक्तिशाली राजा था। उसकी उपलब्धियों का विवरण बाण के हर्षचरित में इस प्रकार से मिलता है। वह हूण रूपी हरिण के लिए सिंह है, सिंधु देश के राजा के लिए ज्वर, गुर्जर को चैन से न सोने देने वाला, गंधराज रूपी मस्त हाथी के लिए जलता हुआ बुखार, लाट देश की चालाकी का अंत करने वाला, मालवा देश की लक्ष्मी रूपी लता को काट देने वाली कुठार के समान था। इस प्रकार वह प्रतापशील नामक अन्य एक अन्य नाम से भी जाना जाता था। पंजाब में हूणों के साथ ही प्रभाकरवर्धन का युद्ध हुआ था। हर्षचरित से पता चलता है कि उसने अपने बड़े अपने बड़े पुत्र राज्यवर्धन को हूणों से युद्ध करने के लिए उत्तरापथ भेजा था। यहाँ पर उत्तरापथ से तात्पर्य पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत के प्रदेशों से है, जिसमें गंधार, कंबोज, मद्र आदि सम्मिलित थे। हमने गुप्त काल में पढ़ा था कि स्कंदगुप्त के समय में हूणों का प्रथम आक्रमण हुआ था। ये क्वेश्चन भी बनता है, हूणों का प्रथम आक्रमण कब हुआ था? स्कंदगुप्त के काल में, जिसमें स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था। हूण स्कंदगुप्त से पराजित होने के बाद गंधार प्रदेश में जाकर बस गए थे। इसी को म्लेच्छ देश भी कहा गया है। यहीं से कालांतर में उन्होंने विभिन्न राजवंशों के समय में भारत पर आक्रमण किया था। ठीक है, प्रभाकरवर्धन के समय में हूणों का आक्रमण पंजाब में हुआ था। उसने राज्यवर्धन को हूणों से युद्ध करने के लिए पंजाब में भेजा था तथा उसने हूणों को पराजित किया था। बाण ने हूणों के बाद सिंध तथा गंधार का अलग-अलग विवरण दिया है, जिन्हें प्रभाकरवर्धन ने जीता था। सिंधु में कुषाणों का शासन था, गंधार में श्वेत हूणों का शासन था, जिन्हें एफ्थलाइट कहा गया है। गुर्जर से तात्पर्य गुर्जर देश के राजाओं से है। प्राचीन गुर्जर राज्य राजस्थान में था। हर्षकाल में गुजरात के भृगुकच्छ में गुर्जरों की एक शाखा निवास करती थी, जिसका शासक दद्द द्वितीय था। दद्द द्वितीय तथा प्रभाकरवर्धन के पूर्वजों में युद्ध हुआ था।
बाण भट्ट लाट और मालवा के साथ भी प्रभाकरवर्धन की शत्रुता का उल्लेख करते हैं। लाट प्रदेश गुजरात, कोंकण, उत्तरी महाराष्ट्र तथा विदर्भ में फैला हुआ था और कलचुरि राजाओं के अधिकार में था। इस वंश के शंकरगण ने पश्चिमी मालवा स्थित उज्जयिनी को बचाने का प्रयास किया तथा उसके इस कार्य में प्रभाकरवर्धन से सहायता मिली थी। मालवा से तात्पर्य पश्चिमी मालवा से है, जो पहले यशोधर्मन् का राज्य था। पूर्वी मालवा का क्षेत्र पहले ही उत्तर गुप्तों के राज्य में था। ये प्रभाकरवर्धन का संरक्षित राज्य था। इस प्रकार प्रभाकरवर्धन ने अपने समकालीन विविध शक्तियों को नतमस्तक कर परमभट्टारक एवं महाराजाधिराज जैसी उपाधियाँ सार्थक कर दी। बंसखेड़ा तथा मधुबन लेखों के अनुसार प्रभाकरवर्धन का यश चारों समुद्रों को पार कर गया तथा अन्य राजा उसके प्रताप अथवा प्रेम के कारण उसके सामने नतमस्तक होते थे। प्रभाकरवर्धन की मृत्यु के समय उसके साम्राज्य में गंधार, सिंध, गुर्जर देश तथा मालवा शामिल थे और उसका विस्तार पश्चिम में सिंध से लेकर दक्षिण की ओर नर्मदा नदी तक था। उसका समकालीन मौखरी नरेश अवंती वर्मा भी एक अत्यंत शक्तिशाली नरेश था, किंतु कूटनीतिक कारणों से प्रभाकरवर्धन ने उसके साथ शत्रुता मोल नहीं ली। प्रभाकरवर्धन का वैवाहिक जीवन देखिएगा। वैसे तो प्रभाकरवर्धन के कई रानियां थी, लेकिन यशोमती नामक रानी जो अग्रमहिषी कहलाती थी, उसकी प्रधान रानी थी। यशोमती से दो पुत्र राज्यवर्धन और हर्षवर्धन तथा एक कन्या राज्यश्री उत्पन्न हुए थे। राज्यश्री का विवाह कन्नौज के मौखरी राजा ग्रहवर्मा के साथ हुआ था, जिसके फलस्वरूप वर्धनों एवं मौखरियों में मैत्री के संबंध स्थापित हो गए थे। महासेन गुप्त के गुट वाले उत्तरगुप्तों के साथ भी प्रभाकरवर्धन के संबंध मैत्रीपूर्ण थे। महासेन गुप्त के दो पुत्र कुमारगुप्त तथा माधव गुप्त दोनों प्रभाकरवर्धन के दरबार में निवास करते थे। हर्षचरित से पता चलता है कि कृष्ण नामक एक अन्य पुत्र भी प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। कृष्ण प्रभाकरवर्धन की किसी अन्य रानी का पुत्र था। हूण एवं प्रभाकरवर्धन। प्रभाकरवर्धन के शासनकाल के अंत में अर्थात 604 ईस्वी में उसकी पश्चिमी सीमा पर हूणों का आक्रमण हुआ। इससे प्रदेश की शांति और सुरक्षा खतरे में पड़ गई, जिसके परिणाम स्वरूप उसने अपने ज्येष्ठ पुत्र राज्यवर्धन को, जो उस समय 18 वर्ष का था, एक विशाल सेना के साथ हूणों का सामना करने के लिए भेजा। हर्षचरित से पता चलता है कि जिस समय राज्यवर्धन हूणों के विरुद्ध युद्ध करने के लिए उत्तर पश्चिम सीमा की ओर गया था, हर्ष भी अश्वारोही सेना के साथ उसके पीछे पीछे गया, किंतु वह हिमालय के जंगलों में आखेट का आनंद लेने लगा। जब दोनों भाई इस प्रकार व्यस्त थे तो हर्ष को कुरंगक नामक राजदूत ने उसके पिता के गंभीर रूप से बीमार होने की सूचना दी। हर्ष तुरंत अपनी राजधानी वापस लौट लौटा तथा पाया कि राजा मृत्युशैया पर पड़े थे। प्रभाकर वर्धन को बचाने के लिए रसायन एवं सुसेन नामक राजवैद्य ने भरपूर प्रयास किए, किंतु प्रभाकर वर्धन की मृत्यु हो गई। रानी यशोमती यशोमती ने चिता में कूदकर आत्मदाह कर लिया था। राज्यवर्धन को बुलाने के लिए दूत भेजे गए। समाचार सुनकर वह शीघ्र थानेश्वर वापस आया, किंतु वहां पहुंचने पर उसने पिता को मृत एवं संपूर्ण नगर को शोक में निमग्न पाया। इतिहासकार स्मिथ का विचार है कि राज दरबार में सभासदों का एक ऐसा दल था जो हर्ष को ही राजा बनाना चाहता था चाहता था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने वर्धन वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से आपको और भी वीडियो हमारे YouTube channel India old age पर देखने को मिलेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age.